Hello dear students, welcome back to our channel GyanLab. तो आज के सेशन में हम आपके लिए लेकर आए हैं human health and diseases के चैप्टर के आगे के वीडियोस। लास्ट टाइम हमने डिस्कस किया था मलेरिया के बारे में, अब आज हम देखेंगे आगे के diseases. I hope आपने सारी वीडियोस देख ली हैं और आपको पढ़ने में मज़ा आ रहा होगा। तो स्टार्ट करते हैं आज के टॉपिक के साथ। आज हम डिस्कस करने बारे डिस्कस करने वाले हैं about amoebiasis. What do you mean by amoebiasis? Amoebiasis होता क्या है, उसके साइंस एंड सिम्टम्स कैसे हैं, ये ट्रांसमिट कैसे होता है, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो चलिए, अब तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दो, फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर कर दो, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक बटन पे क्लिक कर देना। तो स्टार्ट करते हैं। अभी आज देखो, आज हम हमको क्या बताया गया है, Amoebiasis होता क्या है। सबसे पहले हम देखेंगे इसका definition. Amoebiasis is also known as amoebic dysentery. क्या बोला गया है हमको यहाँ पर? Amoebiasis का दूसरा नाम क्या है? अमीबिक डिसेंट्री। डिसेंट्री मतलब क्या होता है? Loose motions. ओके, जब किसी इन्फेक्शन के वजह से आपको लूज मोशंस हो जाते हैं तो उसको हम बोलते हैं dysentery. It is a common infection of human gastrointestinal tract. देखो, लूज मोशंस कहाँ कब होता है? जब आपके पेट में कोई गड़बड़ हो जाती है। तो इसीलिए ये कौन सा इन्फेक्शन है? ये गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट इन्फेक्शन है। गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट मतलब आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में कुछ प्रॉब्लम हुई है। It affects 15% of population of India. ये हमारे कंट्री में कितने ज़्यादा परसेंटेज में अकर होता है, मतलब कितने परसेंट लोगों को ये लोगों को Amoebiasis से सफ़र करना पड़ता है? Approximately 15% of entire population of our country. Okay, मैंने आपको बोला था कि डिजीजेज याद करने के लिए आपको चार कॉलम बनाने हैं। सबसे पहले डिजीज़ का नाम, फिर उसका कॉजेटिव एजेंट, फिर वेक्टर, फिर उसको ट्रीट करने वाला अगर कोई मेडिसिन है तो वो मेडिसिन। तो ऐसे मैंने आपको चार अलग अलग नाम बोले थे लिखने के लिए, डिजीजेज, कॉजेटिव एजेंट, वेक्टर और उसका ट्रीटमेंट। तो I hope आपने ये टेबल बना लिया होगा, क्योंकि ये टेबल बना लोगे तो आपको बहुत मदद होगी। तो यहाँ पर देखो, Amoebiasis के लिए कौन सा कॉजेटिव एजेंट है? Amoebiasis is caused by a protist parasite known as Entamoeba histolytica. तो ये यहाँ पर आप नाम लिखोगे Amoebiasis और यहाँ पर कॉजेटिव एजेंट का नाम आएगा एंटअमीबा हिस्टोलिटिका। अब एक चीज़ आपको याद रखनी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, जब भी आप इसका वन मार्क्स आंसर लिखते हो या जब भी आपको किसी भी डिजीज़ के बारे में पूछा जाता है और आप उसके कॉजेटिव एजेंट का नाम लिखते हो, तो हमेशा याद रखो कि ये जो कॉजेटिव एजेंट का नाम होता है इसको हमेशा आपको अंडरलाइन करना है। ये बहुत ही बेसिक रूल है जो आपने इलेवेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ा था नोमेनक्लेचर के टाइम पे, कि जो भी बायोलॉजिकल नेम्स होते हैं अगर आप उसको टाइप कर रहे हो कंप्यूटर पे तो वो इटैलिक्स में आएगा, और अगर आप अपने हाथ से लिख रहे हो तो उसको आपको अंडरलाइन करना कंपलसरी है। अगर आपने अंडरलाइन नहीं किया किसी भी ऑर्गेनिज्म के नाम को तो आप, और स्पेलिंग कितनी भी करेक्ट होने दो, आपको सीधे जीरो मार्क्स मिलेगा। तो याद रखो, अगर आप किसी भी ऑर्गेनिज्म का नाम लिख रहे हो तो उसको अंडरलाइन करना बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। ओके, ऑल राइट, अब हम पढ़ते हैं साइंस एंड सिम्टम्स के बारे में। तो देखो, फर्स्ट सिम्टम कौन सा बताया गया है? डायरिया। सबसे पहले तो लूज मोशन होता है जब भी आपको अमीबिक डिसेंट्री हो जाती है। Flatulence, stool with mucus. Flatulence मतलब क्या होता है? आपके ये एकदम डायरिया मतलब जो होता है वो एकदम पतला पतला, एकदम बारीक बारीक लूज मोशन होता है। So that is flatulence. Stool with mucus, जो आपका स्टूल निकलता है, मतलब जब आप पॉटी करते हो, जब आपको लूज मोशन होता है तो चिपचिपा सा पॉटी निकलता है, चिपचिपा सा स्टूल सैंपल निकलता है, एकदम म्यूकस म्यूकस जैसा। ओके, एंड एब्डोमिनल पेन्स, और पेट में बहुत ज़्यादा पेन होता है, और ये नॉर्मल पेन नहीं होता है, it is in the form of cramp. Cramp मतलब क्या होता है, जब आपके पेट में मरोड़े आती हैं, मतलब ऐसा लगता है कोई अंदर से मिक्सर चला रहा है पेट के अंदर। So that is known as cramps and these are very common in the cases of amoebiasis. Okay, आगे देखो क्या बताया है, passing of blood with stool is common in severe cases. अगर बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन स्प्रेड हो गया और आपने इसको अर्ली स्टेज पे डिटेक्ट नहीं करवाया है, डायग्नोज नहीं हुआ है, तो ऐसा भी हो सकता है कि आपके स्टूल सैंपल के साथ, मतलब जब आप पॉटी करने जाओ तो आपके स्टूल सैंपल के साथ ब्लड भी एक्सक्रीट हो सकता है। तो अगर आपके स्टूल्स के साथ ब्लड निकल रहा है, it is a simple sign of amoebiasis. इसका मतलब आपको तुरंत डॉक्टर को रेकमेंड करना चाहिए। स्टूल से ब्लड निकलना, यूरिन से ब्लड निकलना, it is not at all normal condition. Okay, it is definitely a sign of some और the other disease. आगे पढ़ते हैं, आगे देखो इंपॉर्टेंट सिम्टम क्या है Amoebiasis का, हिपैटोमेगाली। हिपैटोमेगाली मतलब क्या होता है, hepato means liver, hepato word का मतलब क्या होता है, लिवर, और मेगाली मतलब क्या होता है, स्वेलिंग। मेगाली का मतलब क्या होता है, स्वेलिंग। अगर आपके लिवर में आपको स्वेलिंग देखने को मिल रही है तो इसका मतलब कि आपको डेफिनेटली Amoebiasis का इन्फेक्शन हुआ है। सो हिपैटोमेगाली अकर्स, मैं ये रेस कर देती हूँ। When does hepatomegaly occurs? Hepatomegaly occurs when if if parasite enters the liver. तो आपका लिवर स्वेलिंग कब होगा, जब आपका ये पैरासाइट आपके लिवर में एंट्री ले लेगा तब आपको ये इन्फेक्शन देखने को मिलेगा। Liver develops amoebic liver abscess accompanied with fever and pain in right abdomen. तो इसके वजह से क्या होता है, जब ये अमीबी अमीबा के जो ये पैरासाइट होते हैं, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका, ये जो हमने नाम पढ़ा ना यहाँ पर एंट अमीबा हिस्टोलिटिका, ये पैरासाइट जब लिवर में एंटर करते हैं तो ये लिवर के सेल्स के ऊपर अटैक करना स्टार्ट करते हैं, जिसके वजह से लिवर का सेल डैमेज होना स्टार्ट होता है और लिवर स्वेलिंग हो जाती है। और लिवर में स्वेलिंग होने के वजह से पेट में दुखता है, क्योंकि लिवर जब जगह बदलती है, मतलब लिवर जब स्वेल हो रही है तो उसको स्वेलिंग होते वक्त कोई भी चीज़ सूज जाती है तो आजू बाजू के मसल्स को वो धक्का देगी, क्योंकि वो चीज़ अंदर से स्वेल हो रही है। तो जब लिवर स्वेल होता है तो वो स्टमक को पुश करता है, जिसके वजह से स्टमक में पेन होता है, क्योंकि स्टमक के अंदर क्रैम्प्स आने स्टार्ट हो जाते हैं। So this is the signs and symptoms of amoebiasis. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। देखो इसका हमको मोड ऑफ ट्रांसमिशन बताया गया है कि कैसे ये ट्रांसमिट होता है from one person to another person. तो सबसे पहला मोड कौन सा है, faeco oral route. Faeco oral route मतलब क्या होता है, जब आप पॉटी करके आते हो और बिना हाथ धोए आप खाना खा लेते हो या किसी भी चीज़ को हाथ लगा लेते हो, तो जब आप टू नंबर करने गए थे, जब आप वॉशरूम जाते हो, जब आप अपने अपने मतलब रेक्टम को वॉश करते हो, सॉरी अपने एनस को वॉश करते हो आप पॉटी करने के बाद, तो अगर आपने साबुन से हाथ नहीं धोए तो पूरे के पूरे जर्म्स आपके हाथ में बैठे रहेंगे और फिर आप जहाँ जहाँ हाथ लगाओगे आपके हाथ से वो जर्म्स उस खाने में ट्रांसफ़र होते जाएंगे, जिसके वजह से जो इंसान भी उस खाने को खाएगा उसकी बॉडी में ये पैरासाइट जाएगा और उसको Amoebiasis से सफ़र करना पड़ेगा। So it is transferred through faeco oral route. Faeco oral route यानी कि आपके हाथ में पॉटी के जर्म्स लगे हैं और वही जर्म्स आपके पेट में जा रहे हैं। सो फीकस मतलब पॉटी एंड ओरल मतलब मुंह के थ्रू वो जर्म्स जा रहे हैं, ठीक है। Eating with dirty hands, same आपने बिना हाथ धोए अगर खाना खा लिया, छोटे बच्चों की हैबिट होती है ना, मिट्टी में से खेल के आते हैं खाने लग जाते हैं, कुछ भी खाने लग जाते हैं, छोटे ही बच्चे नहीं बड़े लोग भी, कितनी गंदगी से मतलब हम लोग रहते हैं, पता नहीं क्या क्या चीज़ें हमने छुई होगी, फिर भी हम ध्यान नहीं देते और खाने लग जाते हैं, and it definitely causes some of the other disease. So amoebiasis can be transferred with while eating with dirty hands. And then last one is contaminated food and water. अगर आप गंदा पानी या गंदा खाना खा रहे हो, रोड का खाना खा रहे हो, देखो मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि स्टॉल के खाने अच्छे नहीं होते, डेफिनेटली मुझे तो फास्ट फूड बहुत पसंद है, स्ट्रीट फूड बहुत पसंद है, लेकिन एक चीज़ याद रखो, जो सामान बेचता है उसको खुद का भी साफ सफाई का ध्यान रखना चाहिए। वो हाथ में गंदगी है उसके और वही उसी गंदे हाथ से बना के आपको दे रहा है, या पूरा सामान उसने खोल कर रखा हुआ है, ढका हुआ नहीं है, मक्खियाँ आ रही है, पता नहीं कहाँ कहाँ से कौन कौन सी चीज़ें आ रही हैं, धूल उड़ रही है, मिट्टी उड़ रही है, और वही गंदा वाला खाना आप खा रहे हो, तो डेफिनेटली आपको उससे कुछ ना कुछ बीमारी हो सकती है। And one of the example is amoebiasis. आगे देखो क्या बताया है, इसका डायग्नोसिस और ट्रीटमेंट, इसको आप कैसे पहचान सकते हो। डायग्नोसिस मतलब क्या होता है, किसी भी बीमारी को पहचानना, और फिर पहचानने के बाद उसका ट्रीटमेंट कैसे कर सकते हैं। So diagnosis of amoebiasis is made through microscopic examination of the stool sample. आप क्या करते हो, अगर मतलब समझो किसी को कंटिन्यूअस लूज मोशंस हो रहे हैं, उनका स्टमक एक हो रहा है, उनके लिवर में भी स्वेलिंग हो गई है, तो डॉक्टर आपका स्टूल सैंपल मंगाएगा, मतलब आपके पॉटी का सैंपल मंगाएगा वो, और उनको वो चेक करेंगे, मतलब डॉक्टर जो है वो स्टूल सैंपल मंगाएंगे और उनको चेक करेंगे। तो माइक्रोस्कोप के नीचे जब चेक किया जाएगा आपके स्टूल सैंपल को, और अगर आपके स्टूल सैंपल में ये पैरासाइट दिखा, एंट अमीबा हिस्टोलिटिका पैरासाइट दिखाई दिया, तो इसका मतलब you are suffering from amoebiasis. कैसा दिखता है एंट अमीबा हिस्टोलिटिका अभी हम देखते हैं। लास्ट कॉलम में क्या आएगा आपका, जो मैंने कॉलम्स बनाने बोले थे उसमें से लास्ट कॉलम में क्या आएगा, that amoebiasis is treated by the use of metronidazole and tinidazole. ये दो मेडिसिन के नाम है जिसकी मदद से Amoebiasis का ट्रीटमेंट हम कर सकते हैं, मतलब डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं, which can destroy the Entamoeba histolytica in the digestive tract as well as other tissues. तो ये जो एंटअमीबा हिस्टोलिटिका ये हमारी बॉडी में जहाँ जहाँ प्रेजेंट होंगे वहाँ वहाँ ये दो मेडिसिन जाएंगी और इस बैक्टीरिया को किल कर देंगी, बैक्टीरिया यानी इस प्रोटिस्ट को किल कर देंगी, तो जिसकी मदद से हमारी बॉडी से एंटअमीबा हिस्टोलिटिका पूरी तरीके से गायब हो जाएगा और हम वापस से रिकवर करने लगेंगे। देखो यहाँ पर डायग्राम हमको बताया गया है कि एंटअमीबा हिस्टोलिटिका दिखता कैसे है। Look at here, see this is what your Entamoeba histolytica somewhat looks like here.
Okay, this is the outer wall of the Entamoeba histolytica, pseudopodia. This is endoplasm in the. आपको एक भी लाइफ साइकिल याद नहीं करना है, ये लाइफ साइकिल आपको याद नहीं करना है, आपको सिर्फ इसका कॉजेटिव एजेंट का नाम पता होना चाहिए कि Amoebiasis एंटअमीबा हिस्टोलिटिका के वजह से होता है। तो अमी ये एंटअमीबा हिस्टोलिटिका जो सबसे मैच्योर फॉर्म है उसको हम बोलते हैं ट्रोफोजॉइड। ये ट्रोफोजॉइड डिवीजन करता है, डिवीजन करके प्रीसिस्ट फॉर्म बनाता है, प्रीसिस्ट फॉर्म करके आ, ये मतलब आगे आगे इसके अंदर डेवलपमेंट होती है और फाइनली ये हमारी बॉडी में डिवाइड होते जा रहा है। क्या हो रहा है, ये हमारी बॉडी के अंदर डिवाइड हो रहा है लिवर में, और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन दिखाता है। तो ये जैसे जैसे हमारी बॉडी के अंदर डिवाइड होगा वैसे वैसे हमारे लिवर की स्वेलिंग होगी और हमारा लिवर स्वेल होगा तो स्टमक पेन होगा, क्योंकि लिवर स्टमक को धक्का देगा और स्टमक दुखने लगेगा। तो बेसिकली ये जो है ये हमारे लिवर सेल्स को डैमेज करता है। लिवर सेल का काम क्या होता है, ब्लड का डिटॉक्सिफिकेशन करना, मतलब ब्लड में जो भी टॉक्सिक प्रोडक्ट्स है उनको प्यूरिफाई करना और हेल्दी सेल्स बनाना। तो अगर लिवर ही डैमेज हो जाएगा तो हेल्दी सेल्स नहीं बनेंगे, आरबीसी नहीं बनेगा और ब्लड टॉक्सिफिकेशन भी, डिटॉक्सिफिकेशन भी नहीं होगा, तो जिसकी मदद से बॉडी के बाकी सारे सिस्टम में बहुत दिक्कत हो जाती है। Amoebiasis होने से कैसे रोक सकते हैं? सिंपल सी बात है, हाथ धोकर खाना खाओ, जब भी वॉशरूम जाओ हाथ को साबुन से धो, ढका हुआ खाना खाओ, रोड का गंदा खाना मत खाओ। देखो इधर पे क्या बोला गया है, wash hands with hot water and soap after using toilets and changing baby's diaper. Baby का डायपर चेंज करने के बाद या टॉयलेट यूज़ करने के बाद हमेशा साबुन से और गर्म पानी से हाथ धो ताकि कोई भी जर्म्स आपके हाथ में ना रहे। Drink boiled water always, otherwise water must be chlorinated and filtered. या तो फिल्टर का पानी पियो या तो फिर बीएमसी के नल का जो पानी आता है क्लोरिनेटेड वाटर वो पियो, या तो फिर पानी उबाल के पियो, ठीक है। All right, avoid eating unhygienic food, ये ट्राई करो। बहुत सारे बच्चे, I know आप लोगों की उम्र में बहुत ज़्यादा फ्रैंकी, मंचूरियन ये वो खाने का मन करता है, जंक फूड खाने का मन करता है, बट ट्राई करो जितना हो सके उतना अनहाइजीनिक फूड से दूर रहो। फ्रूट्स खाओ, वेजिटेबल्स खाओ। वेजिटेबल्स खाने से पहले हमेशा उसको प्रॉपरली वॉश करो और कुक करो। हमेशा याद रखो दो से तीन बार हर एक वेजिटेबल को वॉश करना है। Proper sanitary facilities including sewage disposal help in the prevention of amoebiasis. Sanitary disposal मतलब क्या होता है? सैनिटरी फैसिलिटीज़, हर जगह पर वॉशरूम्स होने चाहिए, क्लीन वॉशरूम्स होने चाहिए। खुली जगह पर पॉटी करने, सुसु करने मत जाओ, हमेशा प्रॉपर क्लोज्ड वॉशरूम यूज़ करो। वाटर अच्छे से वाटर का सप्लाई होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक इंसान वॉशरूम यूज़ करके गया और वो सब गंदा छोड़ के गया। तो प्रॉपर सैनिटरी फैसिलिटीज़ होनी चाहिए, मतलब साफ सफाई होनी चाहिए वॉशरूम वगैरह में भी, ताकि जो सेकंड पर्सन उसको यूज़ करने आए तो उसके पास ये बॉडी ट्रांसमिट ना हो। तो आई होप आपको अच्छे से Amoebiasis समझ में आ गया होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट डिजीज़ की तरफ, दैट इज Ascariasis. कौन सी डिजीज़ अब हम पढ़ने वाले हैं? Ascariasis के बारे में। तो देखो इधर पे क्या बताया गया है, सेम It is an infectious disease of human intestinal tract. ये भी इंटेस्टाइन को डैमेज करता है, मतलब इंटेस्टिनल इन्फेक्शन है। Caused by a round worm. Amoebiasis क्या था? Amoebiasis कौन से पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म से हो रहा था? It was caused by a protista. देखो इधर पे ये जो लिखा है ना, ये ये जो मैं अंडरलाइन कर रही हूँ, this is protista, मतलब एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म के वजह से Amoebiasis हो रहा था। और Ascariasis किसके वजह से हो रहा है? ये एक पर्टिकुलर टाइप के राउंड वर्म से हो रहा है और जिसका नाम क्या है? एस्कैरिस लुम्ब्रिकोइडिस। आपको ये याद करना है। देखो मलेरिया के लिए कौन सा पॉजिटिव एजेंट था? प्लास्मोडियम। और Amoebiasis के लिए कौन सा पॉजिटिव एजेंट है? एंटअमीबा हिस्टोलिटिका। Ascariasis के लिए कौन सा पॉजिटिव एजेंट है? एस्कैरिस लुम्ब्रिकोइडिस। आपको ये नाम याद रखने हैं, एग्जाम में मैं बार बार बोल रही हूँ, बड़ा क्वेश्चन नहीं आएगा इसमें से, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस आएंगे और ये नाम ही पूछे जाएंगे। सो, हर एक नाम को दस दस बार लिख के प्रैक्टिस करो और हर हफ्ते में दो तीन बार करो तो आप भूलोगे नहीं। So Ascaris lumbricoides is an endoparasitic round worm और नीमाटोड। नीमाटोड का मतलब भी क्या होता है? It is a type of round worm only. Endoparasite मतलब क्या होता है कि ये बॉडी के अंदर जाने के बाद बॉडी में इन्फेक्शन स्प्रेड करेगा। Endo, endo means internal, body के अंदर जाने के बाद बॉडी को खराब करना, मतलब इन्फेक्शन स्प्रेड करना। So it is an endoparasite. What are the signs and symptoms of ascariasis? First one, gastrointestinal discomfort. आपको मतलब पेट में कुछ ना कुछ अजीब सा महसूस होगा, accompanied with vomiting and fever, मतलब आपका पेट प्रॉपर डाइजेशन नहीं करेगा, आपको वॉमिटिंग जैसी फीलिंग होगी, आपको बुखार आ जाएगा। Presence of live worms in faecal matter, ये ज़्यादातर बच्चों में देखा जाता है। जो छोटे बच्चे होते हैं, मिट्टी वगैरह खाते हैं, चार से पाँच साल के बच्चे होते हैं, उनकी पॉटी में वाइट कलर के वर्म्स देखे जाते हैं, जिंदा कीड़े। तो इसका मतलब इसको डेफिनेटली एस्कैरिस Ascariasis का इन्फेक्शन हुआ है, मतलब जिंदा वर्म्स आपके पॉटी में दिखाई देंगे। फिर थर्ड सिम्टम क्या है? Pulmonary disorders occur in some patients, pneumonitis, कुछ पेशेंट्स का लंग्स डैमेज हो जाता है, that is inflammation in the alveolar wall. Lungs के अंदर जो एल्वियोलाई होते हैं ना, आपका ये जो लंग्स है इसके अंदर ऐसे ग्रेप लाइक स्ट्रक्चर्स जो होते हैं एल्वियोलाई, तो ये एल्वियोलाई स्वेल हो जाते हैं, सूज जाते हैं। सो कुछ लोगों में लंग इन्फेक्शन हो जाता है जिसको हम बोलते हैं न्यूमोनाइटिस, ओके। और फोर्थ सिम्टम क्या है? लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख ना लगना। एपेटाइट मतलब भूख, तो भूख ही नहीं लगती है क्योंकि मतलब बॉडी का डाइजेस्टिव सिस्टम बराबर नहीं है, कुछ भी खाओगे तो बार बार उल्टी हो रही है, तो कुछ खाने का ही मन नहीं करता है। तो भूख ना लगना, वजन घटना, क्योंकि खाना नहीं खाओगे तो वेट लॉस हो जाएगा। इओसिनोफिलिया, और ये आपका एक तरीके का ब्लड टेस्ट में ये पता चलता है कि आपके बॉडी के जो इओसिनोफिल्स है, व्हाट आर इओसिनोफिल्स, हमने पढ़ा था ना डब्ल्यूबीसी, लिम्फोसाइट्स के अलग अलग टाइप होते हैं, मोनोसाइट्स, मोनोसाइट्स के अंदर मतलब हमने देखो दो टाइप के लिम्फोसाइट्स पढ़े थे, ग्रैन्युलोसाइट्स एंड अग्रैन्युलोसाइट्स, तो उसमें से एक था इओसिनोफिलिया। अब तक अगर आपने रेस्पिरेशन एंड सर्कुलेशन का वीडियो नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जाइए, प्लेलिस्ट सेक्शन में रेस्पिरेशन एंड सर्कुलेशन का चैप्टर मैंने पूरा ए टू जेड कंप्लीट कर दिया है, प्लीज़ वो वीडियो देखो, वहाँ पर इओसिनोफिलिया के बारे में मैंने बहुत डिटेल में डिस्कस किया है।
ये ऐसे सेल्स हैं जो बॉडी में तब रिलीज होते हैं जब बॉडी में कोई पैरासाइट का काउंट बढ़ जाता है। So number of eosinophils is increased. जब आपकी बॉडी में एस्कैरिस वर्म आएगा, जब ये एस्कैरिस वर्म आएगा तो आपकी बॉडी में इओसिनोफिलिया सेल्स के पॉपुलेशन बढ़ जाएगा, क्योंकि आपकी बॉडी आपको इस वर्म से प्रोटेक्ट करना चाहती है। आगे देखो क्या बताया, मोड ऑफ ट्रांसमिशन, कैसे ये वर्म्स ट्रांसमिट होते हैं। सेम फूड एंड ड्रिंक्स, गंदा खाना गंदा ड्रिंक्स अगर कंटेमिनेटेड है, मतलब ये जो Ascariasis होते हैं, ये जो वर्म्स होते हैं, ये अपना अंडा जो है ये अपने अंडे रिलीज करते हैं। तो ये अंडे जब तक एनवायरनमेंट में प्रेजेंट है तब तक कुछ तकलीफ नहीं होगी, लेकिन जब ये किसी की बॉडी में एंटर कर जाएंगे तो बॉडी के अंदर जाने के बाद इन एग्स में से वर्म निकलते हैं और वो वर्म हमारे बॉडी को डैमेज करना स्टार्ट करते हैं। तो जो फूड और ड्रिंक्स, मतलब खुला खाना खुला पानी जो आप पीते हो जिसके अंदर ऑलरेडी इस वर्म के एग्स प्रेजेंट हैं, it is the main mode of transmission. Eggs hatch inside the intestine of the new host. जब किसी खाने में, मतलब किसी को ऑलरेडी Ascariasis का इन्फेक्शन है, वो वॉशरूम जाकर आया, उसने अपने हाथ नहीं धोए और उसने किसी खाने को हाथ लगा दिया, तो उसके हाथ में जो अंडे लगे होंगे, Ascariasis वर्म्स के जो अंडे लगे हुए होंगे, वो खाने में लग जाएंगे। अब वो खाना जब कोई दूसरा इंसान खाएगा तो उसकी बॉडी में वो अंडे जा रहे हैं, तो वो अंडे के अंदर से वर्म्स कब निकलेंगे? जब वो अंडा बॉडी के अंदर जाके ब्रेक होगा। ओके, सो ये एग्स कब हैच होते हैं? एग्स का हैच होना मतलब ऐसा एग है और इसके अंदर ढेर सारे वर्म्स हैं, तो ये वर्म एग कब हैच होगा? जब ये किसी होस्ट के अंदर जाएगा तो ये एग का लेयर ब्रेक हो जाएगा और इसके अंदर से सारे वर्म्स बाहर आ जाएंगे, मतलब इंटेस्टाइन में फैल जाएंगे। The larvae pass through the various organs and settle as adults in the digestive system. मतलब स्टार्टिंग में जब ये अंडे में से ये लार्वे निकलते हैं तो ये इमेच्योर होते हैं, लेकिन धीरे धीरे ये पूरे ब्लड में फ्लो होकर मैच्योर हो जाते हैं और फाइनली कहाँ पर जाकर बैठ जाते हैं? हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम में जाकर बैठ जाते हैं, ताकि वहाँ जाकर ये हमें बीमार कर सके। इसका डायग्नोसिस कैसे कर सकते हो आप, मतलब इसको कैसे पहचान सकते हो कि किसी को Ascariasis का इन्फेक्शन हुआ है? Diagnosis can be done by microscopic examination of the stool. अगर आप डॉक्टर के पास जाते हो तो वो आपका फिर से स्टूल सैंपल मंगाएंगे, वो चेक करेंगे कि आपके बॉडी में कोई वर्म का प्रेजेंस है कि नहीं या अंडे प्रेजेंट है कि नहीं आपके स्टूल्स में। अगर आपके स्टूल में Ascariasis के एग्स या वर्म्स दिखाई दिए तो इसका मतलब you are suffering from Ascariasis infection. Anti helminthic drugs, तो ऐसे टाइम पे आपको कौन सी मेडिसिन दी जाती है, ये फोर्थ कॉलम में आएगा। Piperazine, mebendazole, levamisole, pyrantel are effective against Ascaris lumbricoides. इनमें से कोई भी दो नाम याद रखो, सब नाम याद रखने की जरूरत नहीं है, कोई भी दो नाम याद रखो आपको आसानी से सब कुछ याद हो जाएगा, ठीक है। सो कोई भी दो नाम याद रखो मेडिसिन के। ये था डायग्नोसिस एंड ट्रीटमेंट और ये है हमारा एस्कैरिस लुम्ब्रिकॉइडिस का लाइफ साइकिल। तो लाइफ साइकिल में देखो इधर पे क्या बताया गया है, ये वर्म्स हैं, ठीक है, these are the male and female worms. ये male and female worms fertilized eggs in the faeces, ये लोग अपना फर्टिलाइजेशन करके एग्स रिलीज करते हैं फीसेस के अंदर। फीसेस मतलब पॉटी के अंदर, स्टूल, फीसेस मतलब क्या होता है, स्टूल में।
फिर जब आप पॉटी करके आते हो तो अगर मिट्टी में, समझो गांव के लोग खुले में पॉटी करते हैं, तो मिट्टी में अगर आप पॉटी करके आए हो तो वो वर्म सारे मिट्टी में मिक्स हो जाएंगे। फिर अगर किसी कोई बच्चा उस मिट्टी में खेल कर आ रहा है और उसने खाने को हाथ लगा दिया तो खाना कंटेमिनेट हो गया, खाने में वो एग्स चिपक जाएंगे। या समझो किसी इंसान ने हाथ नहीं धोया और खाने को हाथ लगा दिया तो, तो भी वो खाना कंटेमिनेट हो जाएगा। फिर उसको कोई तीसरा आदमी खाना खा लेगा, वो जो कंटेमिनेटेड फूड है जिसके अंदर Ascariasis के अंडे बैठे हैं, तुम वो खाना खा रहे हो, क्योंकि ये अंडे दिखाई नहीं देते, ये बहुत छोटे होते हैं, माइक्रोस्कोपिक होते हैं। तो अगर किसी दूसरे इंसान ने उसको खा लिया तो वो अंडे उसके इंटेस्टाइन में जाके ग्रो होना स्टार्ट हो जाएंगे, उसके ब्लड के थ्रू ट्रैवल करेंगे, हार्ट, लंग्स, ट्रैकिया, ऐसे अलग अलग ऑर्गन के थ्रू, ब्लड के थ्रू ट्रैवल करेंगे और फाइनली ईसोफेगस में आएंगे वापस फूड पाइप में, और फाइनली वो इंटेस्टाइन में मैच्योर होके बैठ जाएंगे और वहाँ पर अपना रिप्रोडक्शन करेंगे। तो इस तरीके से ये देखो, ये वाला जो स्टेज है ना, ये सबसे डेंजरस स्टेज होता है, इन्फेक्टिव स्टेज होता है। अगर सॉइल में वो अंडे हैं तो आप जब भी बाहर मिट्टी को हाथ लगा के आते हो, हाथ धो लो, वॉशरूम यूज़ करने के बाद साबुन से हाथ धो लो, तो ये आगे ट्रांसफ़र ही नहीं होंगे, तो बीमारी आगे ट्रांसफ़र ही नहीं होगी। तो इस स्टेज पे आपको ध्यान रखना है, ये एग वाले स्टेज पे। एग अगर ट्रांसफ़र हो गया तो फिर आपकी बॉडी में वर्म्स बनने से कोई नहीं रोक सकता, फिर आपको मेडिसिन लेना ही पड़ेगा। इसको कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं हम? Avoid defecation in open space. Defecation मतलब क्या होता है? पॉटी करना। मतलब गांव वगैरह रूरल एरियाज में लोग खुले में पॉटी करने जाते हैं, तो खुले में पॉटी मत करो, avoid it, avoid it doing in open space. Prevents the spread of ascaris. तो मतलब अगर आप खुले में पॉटी नहीं करोगे तो मिट्टी के अंदर एग्स मिक्स नहीं होंगे और बच्चे मिट्टी में खेलने जाएंगे तो उनके हाथ में एग्स नहीं लगेंगे। तो ओपन स्पेस में पॉटी मत करो। पर्सनल हाइजीन मेंटेन करो। Personal hygiene habits like washing hand with water and soap after using toilet are also important. This is very very important point and it's common sense. बारहवीं के बच्चों के ये सिलेबस में दिया गया है, तो आपको ये कॉमन सेंस होना चाहिए कि जब भी वॉशरूम यूज़ करो, and not only washroom, even after doing anything, किसी बाहर से भी आप आ रहे हो, किसी भी चीज़ को आपने हाथ लगाया तो साबुन से हाथ धो, या बिना हाथ धोए उसको मुंह में मत लगाओ, किसी दूसरी चीज़ को टच मत करो, ठीक है। So avoid using dirty substances. Wash vegetables thoroughly, एकदम अच्छे से वेजिटेबल्स को धो before cooking and avoid raw vegetables. कुछ लोग होते हैं ना, भाजी आते ही कच्चा टमाटर खाने लग जाते हैं बिना धोए, please don't do that. Raw vegetables मत खाओ, खाने को पका कर खाओ, या अगर तुमको कच्चा खाना भी है तो कम से कम उसको गर्म पानी से वॉश कर लो उस वेजिटेबल को। So avoid eating raw vegetables and you will be prevented from ascariasis. तो अगर आपको Ascariasis से बचना है तो ये सारे स्टेप्स फॉलो करने पड़ेंगे। तो इस तरीके से आज हमने कौन से कौन से diseases के बारे में पढ़ा। सबसे पहले हमने पढ़ा Amoebiasis के बारे में, ये कौन सा इन्फेक्शन है, ये ये याद रखो, it is a protista infection. कौन सा इन्फेक्शन है ये? ये एक प्रोटिस्टा का इन्फेक्शन है। और फिर हमने पढ़ा Ascariasis के बारे में, it is a round worm infection. कौन सा इन्फेक्शन है ये? राउंड वर्म का इन्फेक्शन है। तो ये दोनों इन्फेक्शंस के बारे में अच्छे से पढ़ लो और अपने एग्जाम्स की तैयारी करो। बहुत ही जल्द एग्जाम्स आने वाले हैं। हम इसी तरीके से आपका सिलेबस कवर करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। बने रहो हमारे चैनल के साथ। वीडियोस अच्छी लगती हैं तो फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो, लाइक कर दो वीडियो को, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और पढ़ते रहो। देखो सबसे ज़्यादा मैटर क्या करता है कि आपकी पढ़ाई चालू रहनी चाहिए। हमारी वीडियोस आए ना आए, आपकी पढ़ाई चलती रहनी चाहिए। पहले का टॉपिक रिवाइज करो, किसी और चैनल से देखो, लेकिन पढ़ते रहो, पढ़ाई मत छोड़ना, ठीक है। हम आपका सपोर्ट अगर इसी तरीके से मिलते रहेगा तो नए नए वीडियोज़ लाते रहेंगे। Thank you, see you soon, stay tuned.